Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे सिक्कों पर आधारित प्रश्नों की। सिक्कों पर आधारित प्रश्न किस टाइप से सॉल्व होते हैं, गारंटी लेता हूं विदाउट पेन और पेपर के आप इन क्वेश्चन को सॉल्व कर देंगे। ना ही पेन की ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन मुझे अभी आपको समझाने के लिए पेन की ज़रूरत पड़ेगी, उसके बाद आप विदाउट पेन और कॉपी के कर देंगे। चलिए समझते हैं कैसे करते हैं इन क्वेश्चन को। क्वेश्चन स्क्रीन पर लिखा हुआ है, यदि तीन सौ बहत्तर सिक्के एक रुपये पचास पैसे तथा पच्चीस पैसे के सिक्कों के रूप में हैं तथा इनकी संख्या तेरह अनुपात ग्यारह अनुपात सात के अनुपात में है, तो पचास पैसों के सिक्कों की संख्या क्या होगी। ये चार ऑप्शन दिए गए हैं दोस्तों, इनमें से एक सही आंसर है। हमने कहा है आप विदाउट पेन और कॉपी के क्वेश्चन को सोल्व कर देंगे देखकर ही, लेकिन अभी हमें पेन इस्तेमाल करना है आपको समझाने के लिए। तो चलिए करते हैं। इसमें दिया गया है एक रुपया, तो आप लिख लीजिए एक रुपया। अनुपात में दिया गया है तो आप सबको अनुपात में लिखिए। फिर दिया गया पचास पैसे का सिक्का, तो पचास पैसा लिख लिया। फिर दिया गया पच्चीस पैसा, तो आप पच्चीस पैसे को लिख लीजिए, लिख लिया। ये दिया गया दोस्तों अनुपात में, तो इनके नीचे इनका अनुपात भी लिख लीजिए। एक का अनुपात कितना दिया गया तेरह, तो तेरह लिख लिया। पचास पैसे का ग्यारह, तो ग्यारह लिख लिया। और सात, पच्चीस पैसे का सात, तो आप सात को लिख लेंगे, जस्ट इसके नीचे ही लिख लीजिए। उसके बाद अब आपको क्या करना है, पूछा गया है क्वेश्चन में पचास पैसों के सिक्कों की संख्या क्या होगी। तो पचास पैसों के सिक्कों की संख्या पूछा गया है और पचास पैसे का अनुपात कितना दिया गया है दोस्तों ग्यारह। तो आप क्या करेंगे, इस ग्यारह से जो ऑप्शन दिए गए हैं उन्हें आप डिवाइड करके देखिए, जो पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा वही आंसर होगा। तो ग्यारह से आप एक सौ बारह को डिवाइड करेंगे तो चला जाएगा, पूरा पूरा डिवाइड नहीं जाएगा, तो इसका मतलब ये भी हमारा आंसर नहीं है। एक सौ बत्तीस को डिवाइड करेंगे ग्यारह से तो डिवाइड हो जाएगा, तो एक सौ बत्तीस ग्यारह से पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा, इसका मतलब यही हमारा आंसर है। एक सौ चौंतीस को डिवाइड करेंगे तो ये भी डिवाइड नहीं होगा, और एक सौ अड़तीस को डिवाइड करेंगे तो ये भी पूरा पूरा डिवाइड नहीं होगा। तो जो पूरा पूरा डिवाइड हो जाए वही आपका आंसर होगा। तो एक सौ बत्तीस आपका पूरा पूरा डिवाइड हो जाता है, तो यही आपका आंसर है। देख करके देख लीजिएगा दोस्तों, ग्यारह से बारह बारी डिवाइड हो जाएगा पूरा पूरा। तो इस क्वेश्चन को आप विदाउट कॉपी और पेन के कर सकते हैं। यदि वीडियो पसंद आ गया है तो अभी लाइक कर दीजिए दोस्तों और कमेंट भी कर दीजिए। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, जिससे आपका पूरा कन्फ्यूजन क्लियर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक थैले में एक सौ पचपन रुपये हैं, एक रुपये पचास पैसे तथा दस पैसे के सिक्के के रूप में हैं, तीन अनुपात पाँच अनुपात सात अनुपात के रूप में हैं। प्रत्येक प्रकार के सिक्कों की संख्या ज्ञात करो। तो इस क्वेश्चन में दोस्तों हमें पूछा गया है कि प्रत्येक प्रकार के सिक्कों की संख्या ज्ञात करो। इसका मतलब है एक रुपये के भी पचास पैसे और दस पैसे के तीनों के सिक्कों के संख्या हमें प्राप्त करनी है। तो यहाँ पर ऑप्शन में चेक करेंगे तो यहाँ पे भी तीन तीन संख्या दे रखी है, तो हमें आसानी हो जाएगी ढूंढने में। और जब आप क्वेश्चन करेंगे एग्जाम में तो वहाँ भी जब तीनों का पूछा गया है तो तीनों का संख्या दे रखी होगी। तो इसे भी बिल्कुल उसी ट्रिक से करके देखिए। आपको क्या दिया गया है, एक रुपया लिख लिया, अनुपात लिख लीजिए, पचास पैसा ये भी लिख लिया, अनुपात लिख लीजिए, और दस पैसा लिख लिया। इनके नीचे इनका अनुपात लिख लीजिए, एक का अनुपात तीन लिख लिया, पचास का पाँच लिख लिया, दस का सात लिख लिया, लिख लिया दोस्तों। लेकिन अभी हमें क्या करना है, पहले क्वेश्चन में सिर्फ पचास पैसे का पूछा गया था, इसमें तीनों का पूछा गया है, तो तीन से स्टार्ट करेंगे, पहले से स्टार्ट करेंगे। इसका इसमें देना है, दूसरी वाली संख्या का दूसरी में डिवाइड देना है, तीसरी का तीसरी में देना है। ऐसा नहीं करना है कि पहले का इसमें नहीं जा रहा तो दूसरी में डिवाइड करके देख लो, ऐसा नहीं करना है। पहली का पहले में, दूसरी का दूसरे में और तीसरी का तीसरे में करके देखना है। तो तीन का डिवाइड करेंगे पहले पच्चीस में तो चला जाएगा, नहीं जाएगा। तो इसमें डिवाइड नहीं जा रहा है तो इसका मतलब ये पूरा हमारा आंसर नहीं है। इसका तीन का डिवाइड करेंगे पचहत्तर में तो चला जाएगा, तो तीन का डिवाइड पचहत्तर में तीन दूना छः और पंद्रह बचेगा तो तीन पंजे पंद्रह, मतलब चला जाएगा। तो पाँच का देंगे एक सौ पच्चीस में चला जाएगा और सात का देंगे एक सौ पचहत्तर में तो चला जाएगा या नहीं जाएगा, तो सात दूना चौदह, तीन बचेगा और पैंतीस हो जाएगा, तो सात पन्ना पैंतीस, इसका मतलब यही हमारा आंसर हो जाएगा। और आगे का ऑप्शन चेक कर लेते हैं, तीन का देंगे साठ में तो चला जाएगा, पाँच का बीस में भी चला जाएगा, लेकिन सात का सत्ताईस में नहीं जाएगा, तो इसका मतलब ये भी हमारा आंसर नहीं है। तीन का पचास में नहीं जाएगा, तो ये भी हमारा आंसर नहीं है। हमारा आंसर कौन सा है, ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों सिक्के पर आधारित प्रश्नों को आप इस टाइप से हल कर सकते हैं, चाहे आपसे प्रत्येक संख्या का पूछ लिया जाए, चाहे एक रुपये की संख्या, चाहे पचास पैसे की, किसी भी संख्या का पूछ लिया जाए, कोई भी पैसा हो उसका पूछ लिया जाए, तो इस ट्रिक से आप बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। ना ही आपको कॉपी की ज़रूरत है, ना ही आपको पेन की ज़रूरत है। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। यदि आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए। दोस्तों धन्यवाद।